Hey everyone, welcome to my channel Discover Study with your political science mentor Preeti Bora. दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि मैं यहाँ पे आपको international relations करा रही हूँ, जिसमें मैंने ऑलरेडी आपको realism, liberalism, idealism, neo realism, neo liberalism, in fact social constructivism, post modernism, Marxist, structural Marxism, ये सारी थ्योरीज करा दी है। और आज हम करने वाले हैं feminist theory of international relations. ठीक है, सारी थ्योरीज मैं आपको कराऊंगी, बस आपको एक चीज करने की थ्योरीज भी मिल जाएगी आपको, सारा जो मैं लास्ट में एक अप्रोचेस का जो अपने मेरी हैंड रिटन नोट्स हैं वो भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी, दोनों लैंग्वेजेस में होगा। बस आपको एक काम करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो और सारी थ्योरीज के लिए बने रहो। ठीक है, इससे पहले कि मैं लेक्चर शुरू करूं, इस लेक्चर को शेयर जरूर करना, बिकॉज शेयर करोगे, लाइक करोगे, जो मेरे आपका फीडबैक है, गाइस फीडबैक मैटर्स। जैसा भी आपको लग रहा है लेक्चर अच्छा बुरा, कोई कमी है, आप चाहते हो कि कोई और लेक्चर हो, तो वो सारे मुझे फीडबैक में कमेंट सेक्शन में लिख के दो, राइट। क्योंकि अगर आप लिख के ही नहीं दोगे, आप एक्सप्रेस नहीं करोगे, तो मैं कैसे उस पर वर्क करूंगी, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक और चीज मैं बताना चाहूंगी कि अगर आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं अभी एक साल से ऊपर का, तो आपको सिक्स मंथ का एक्सटेंशन मिलने वाला है। बहुत ही ग्रेट डील है, इसलिए मैं बोलूंगी कि आपको ये सब्सक्राइब करो। ठीक है, ये जो चैनल है ये आप इसको भी सब्सक्राइब करो एंड ये जो सब्सक्रिप्शन है इसको ले लो। And, uh, N T A U G C NET का मैं स्पेसिफिकली बताना चाहूंगी कि मैंने अलग से भी वीडियो बना रखी है कि हमारे कितने सारे जो लर्नर्स है, कितना अच्छा रिजल्ट रहा है, कितना आपको मार्क्स के बेसिस में या ऑल इंडिया रैंक बोलो, काफ़ी लोगों की आई है। ठीक है, आप वो वीडियोस देख सकते हैं इस चैनल में। और इसमें भी अगर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहिए तो ये मेरा कोड है प्रीति बी लाइफ, इस कोड को यूज करिए और टेन परसेंट का डिस्काउंट ले लीजिए। ठीक है, मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है कोड भी, तो वो आप वहां से ले लीजिएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आपका international relations. ठीक है, अ, देखो पहली बात तो क्या होता है ना, देखो सब्सक्रिप्शन क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो सब्सक्रिप्शन इसलिए इंपॉर्टेंट भी होता है क्योंकि देखो आपको स्ट्रक्चर्ड वे में सब कुछ कराना शुरू कर देंगे। ठीक है, आपको पूरा स्ट्रक्चर वे में सारी चीजें होंगी, स्ट्रक्चरली आपको पता होगा कि यार अभी theory होनी है, फिर ये यूनिट वाइज टेस्ट होना है, फिर ये आपका एमसीक्यू होने हैं। ठीक है, पूरा हर एक चीज, रिवीजन हो गया आपका, मॉक टेस्ट हो गया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया, सब कुछ आपको एक शेड्यूल में बांट देता है, तो आपकी प्रिपरेशन का लेवल बहुत ही ऑसम हो जाता है, राइट, बहुत ही बढ़ जाता है। इसलिए सब्सक्रिप्शन, और अभी देखो इतनी ग्रेट डील मिल रही है तो आई थिंक कि आपको इसे ग्रैब कर लेना चाहिए। अब मैं आपको बताना चाहूंगी कि आज हम कर रहे हैं तो feminist theory. तो देखो कल हमने पोस्ट मॉडर्निज्म किया था और हमने आज स्ट्रक्चरलिज्म और पोस्ट कॉलोनियलिज्म करना था, बट पहले हम feminist theory समझ लेते हैं बिकॉज वो थोड़ा सा पोस्ट मॉडर्निज्म से एक हल्का सा एक पॉइंट रिलेटेड है। ठीक है, नारीवाद जो आपका सिद्धांत है वो समझ लेते हैं, उसके बाद हम उधर जाएंगे। ठीक है, नारीवाद का जो सिद्धांत है, राइट, इंग्लिश hindi दोनों का है। और ये जो मैंने रिटर्न, ये जो मेरे हाथ से लिखी हुई ये जो पूरी पीडीएफ है ना, जिसमें मैंने सारे डायग्राम्स वगैरह बना के समझा रखा है, ये थ्योरीज कंप्लीट होने के बाद मैं ये सब कुछ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ठीक है, सो डोंट वरी कि ऐसा मत सोचना कि ये नहीं मिलेगी, बट इकट्ठे एक कंपाइलेशन आपके पास आने वाली है ये, राइट।
तो पहले जब भी मैं feminism पढ़ाती हूँ तो मैं आपको एक डिस्टिंक्शन बताती हूँ कि यार ये एक तो होता है जेंडर और एक होता है सेक्स, ठीक है। अगर मैं बोलती हूँ सेक्स, दैट मीन्स क्या है, एक बायोलॉजिकल डिफरेंशिएशन है, ठीक है, बायोलॉजिक बायोलॉजिकल है, ठीक है, जैविक डिफरेंशिएशन है कि आप मेल हो एंड फीमेल हो बायोलॉजिकली, राइट, ये डिस्टिंक्शन होती है। बट जब मैं इस ये जो बायोलॉजिकल डिफरेंशिएशन है, ये जो हमारा आपको पता है महिला और पुरुष में जो डिफरेंस अपीयरेंस में दिखता है, राइट, कि आप मेल हो या फीमेल हो, इस डिफरेंस में मैं उनको रोल्स, ठीक है, सोशली मैं कुछ रोल्स असाइन कर देती हूँ, मैं उन पे कुछ कल्चरल कंडीशन लगा देती हूँ, ठीक है, कल्चरल कुछ मैं कंडीशंस लगा देती हूँ, तो वो क्या बन जाता है, वो मेरा जेंडर बन जाता है, ठीक है, जेंडर। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जो हमारी feminist theory है उसका सबसे बड़ी प्रॉब्लम, उसकी सबसे बड़ी जंग किससे है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन से, कि आप जेंडर के बेसिस पे, क्योंकि आपने मेल और फीमेल को अलग-अलग सोसाइटी में दर्जा दिया है, स्टेटस दिया है, आपने अलग-अलग रोल्स बता दिए हैं, सबका अपना अलग-अलग फंक्शन है, सबके अपने कल्चरली सोशली अपने राइट्स हैं, इस तरीके से विभाजन किया है ना सोसाइटी में कि आपको एक क्लियर डिस्टिंक्शन मिलती है। मतलब ये सिर्फ आपका बायोलॉजिकल एक मेडिकल टर्म के, ये तो आपका हो गया एक मेडिकल टर्म, एक बायोलॉजिकल टर्म, ये इसमें कोई बुराई नहीं है, राइट, ये आपकी आइडेंटिटी है। बट सेम उस आइडेंटिटी पे अगर आप रोल्स लगा देते हो कि आप अगर फीमेल हो तो फीमेल को ऐसे डोमेस्टिक वर्क में डाल देते हो, ठीक है, घर के काम में, डोमेस्टिक वर्क में, एंड मेल हो तो आपका क्या है, आपका किसमें, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड वर्क में, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड वर्क में, ब्रेड अर्नर से रिलेटेड वर्क में। फीमेल को अगर जैसे समझ लो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस वगैरह नहीं दिया, तो ये होता है आपका फेमिन, ये होता है आपका जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, कि जेंडर के बेसिस पे कि क्योंकि आप फीमेल हो उसके बेसिस पे आपको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, इन मतलब भेदभाव किया जा रहा है। तो हमारी जितनी भी feminist थ्योरीज थी, अगर मैंने political science में भी, मैंने political theory में बेसिकली मैंने feminism कवर कर रखा है, मैंने सारे थिंकर्स भी कवर करे हैं उसमें, जैसे मैरी वॉलस्टोनक्राफ्ट, बेटी फ्रीडन, ठीक है, आपको केट मिलेट, ठीक है, ये सारे मैंने छः छः सात थिंकर्स हैं वो भी कवर कर रखे हैं। और तीनों वेव है ना, आपको पता है तीन वेव्स थी feminism की, चलो बता ही देते हैं, ठीक है, थ्री वेव्स तो हम इधर डिस्कस कर लेते हैं। तीन वेव्स थी आपकी feminism की, ठीक है। Feminism के जो फर्स्ट वेव थी वो रिलेटेड थी मैरी वॉलस्टोनक्राफ्ट का vindication of the rights of women, right. उससे रिलेटेड हमने क्या बोला था फर्स्ट वेव में, हमने सेकंड वेव में, मैं बस मोटा मोटा बता रही हूँ कि हम हर वेव में हमने क्या क्या डिमांड्स की थी, बिकॉज आपका जो मेरे चैनल में ही आप देखना feminism पे political theory के लेक्चर्स है, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, राइट। political theory के अप्रोक्सीमेटली थर्टी लेक्चर्स है, इसमें सारी थ्योरीज है। तो फर्स्ट वाले इनकी डिमांड थी कि यार मेरे को ना लीगल और political राइट चाहिए, ठीक है, political एंड लीगल राइट्स चाहिए, ठीक है, यानी कि राजनीतिक और मेरे लीगल न्यायिक क्या है अधिकार, राइट्स। क्या हो गया इसमें, right to vote चाहिए। सेकेंड वेव क्या थी, सेकेंड वेव की अगर मैं बोलूं कि feminist की थी तो वो बहुत ही radical थी, एंड इसीलिए बेटी फ्रीडन को जनक माना जाता है आपके feminist मूवमेंट का। क्यों? क्योंकि थोड़ा ऑर्गेनाइज्ड अच्छे ढंग से होने लगी, ठीक है, फेमिनाइन मिस्टिक बुक की बात करो, सेक्सुअल politics बुक की बात करो, ठीक है, ये सारी बुक्स आने लगी। हमें समझ में आ गया कि सिर्फ लीगल राइट से हमारा काम नहीं चलेगा, हमें सोशल, ठीक है, हमें इकोनॉमिकल, ठीक है, ये सारे राइट्स चाहिए। हमें ये समझ में आ गया कि जो फर्स्ट वेव में हमने राइट्स मांगे थे ना, वो ढंग से सबको मिले नहीं है। वोटिंग का राइट तो आपको पता है हर जगह बहुत लेट हुआ, यूके में 1918 में, यूएसए में 1920 में, फ्रांस में 1946, ठीक है, न्यूजीलैंड में 1893 ऑब्वियसली जल्दी हो गया था, फिनलैंड में 1906, india में कब मिला? जैसे ही आपका कमेंट ये कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट हुआ, आपका फोर्स में आया था तभी मिल गया, ठीक है। हमने स्टार्टिंग से ही यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज को सपोर्ट किया कि सबको इक्वल राइट्स मिलने चाहिए, कोई भी कंडीशन नहीं होनी चाहिए, राइट। ये सब हुआ। अभी social, economic, cultural etcetera etcetera rights हमने देखा, ये हमने सेकेंड वेव में, और बहुत ही radical टाइप की मूवमेंट थी। radical मतलब क्या होता है? कट्टरपंथी, यानी इनकी तुम हमें राइट नहीं दोगे तो हमें लेने पड़ेंगे, राइट। और तीसरी जो हमारी feminist मूवमेंट थी ना, थर्ड वेव में जाके हमें एक्चुअल में समझ में आया कि यार हमारा ये जो feminist, ठीक है, feminism ये वर्ड है ना, इसकी हमें समझ आई कि यार इसका मतलब क्या है। हमें समझ में आया कि यार सिर्फ इतने से काम नहीं चलेगा, ये हर एस्पेक्ट में है। तो फिलहाल मैं आपको कवर करना चाहूंगी political theory वाला एस्पेक्ट आप चैनल में से ही देख सकते हैं, बट फिलहाल मैं कवर करना चाहूंगी इंटरनेशनल रिलेशन के इस पर्सपेक्टिव से, इसको feminist theory को इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से। सो बेसिकली, ओ सॉरी, ये मैंने आपका बीच में घुसा दिया यहाँ पे, कोई बात नहीं, ये पोस्ट मॉडर्निज्म है, ये मैंने आपको कल कराया था। चलो यहाँ पे देख लो, लिख देती हूँ यहाँ पे, ऊपर लिख देती हूँ, rest on page number, on page number 45, ठीक है। चलिए, तो feminist theory का अगर मैं बात करूं तो एक्चुअल हमने बोला कि थर्ड वेव में जाके हमें मतलब समझ में आया था कि यार हाँ feminism क्या है, किस तरीके से हमारे राइट्स नहीं मिले, जैसे कि हमें फाइनेंशियल, घर में भी, और एजुकेशन सेक्टर में, एम्प्लॉयमेंट सेक्टर पे, ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशन में रिप्रेजेंट करने में, political रिप्रेजेंटेशन में हमें राइट्स नहीं मिल रहे थे। तो लेट नाइनटीन एटीज़ में ऐसा हुआ, देखो feminist मूवमेंट तो बहुत पहले की आ रखी है, बट लेट नाइनटीन एटीज़ में ऐसा हुआ कि जो जेंडर बेस पे, ठीक है, जेंडर बेस में ये जो कंस्ट्रक्ट हो रखे थे ना इंटरनेशनल रिलेशन, वहां पे भी इफेक्ट दिखना शुरू हुआ। इससे पहले तो आप अपने नेशनल लेवल पे लड़ रहे थे, बट ये जो नाइनटीन एटीज़ एकदम एंड में, तब यहाँ पे हमने देखा कि यार किस तरीके से जो जेंडर डिस्टिंक्शन है, ठीक है, किस तरीके से जेंडर डिस्टिंक्शन इफेक्ट कर रही है आपको इंटरनेशनल रिलेशन में, राइट। ये आ, उस समय ना एम्पीरिसिस, एम्पीरिकल feminist बोलते थे एक, ठीक है, एम्पीरिकल जो feminist होते थे ना, उन्होंने चैलेंज किया कि यार ये वुमेन को इंटरनेशनल रिलेशन से वुमेन का एक्सक्लूजन क्यों है, वुमेन इधर है ही नहीं। अगर मैं हम इधर देखूं रिप्रेजेंटेशन की तरह देखूं, प्रतिनिधित्व की तरह देखूं, एम्पीरिकल का मतलब होता है अनुभवजनक, ठीक है, अनुभवजनक, राइट, जिसका मतलब क्या है कि आपका based on experience and knowledge, आपकी जितनी भी मतलब प्रैक्टिकल, देखो ऐसी नॉलेज जो बेस है आपकी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पे, या तो आपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कर रखा है या फिर आपकी पहले से नॉलेज है, ठीक है, आपको पता है, राइट, एक चीज, राइट, ये चीज पे तो हमने देखा पूरी एनालिसिस की और हमने देखा यार इंटरनेशनल रिलेशन में वुमेन को तो रिप्रेजेंट ही नहीं किया जाता, ठीक है, पूरे एनालिसिस में हमने देखा वुमेन का तो रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है, ठीक है। फिर हमने देखा, राइट, ये तो थी इंपीरिकल feminist ने किस तरीके से अप्रोच किया। अब सेकंड काम था एनालिटिकल feminist का, ठीक है, सेकंड फेज में आए आपके analytical feminist. Analytical feminist, analytical feminist वो थे जो एनालिसिस करती हैं डेटा पे, ठीक है, जो अवेलेबल डेटा है उस पे बेस्ड एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस का मतलब होता है hindi में विश्लेषण, ठीक है, विश्लेषण, विश्लेषण करके कि यार किस तरीके से ये जो जेंडर बायस है ना उसको एक्सपोज करने की कोशिश करती है। इसमें मैं एक feminist का नाम लिख रही हूँ, जे एन टिकर, टिकनर, ठीक है। इन्होंने एक्सपोज किया कि पूरा जैसे हम, इन्होंने पूरा एक्सपोज किया, एक्सपोज का मतलब होता है पर्दाफाश किया कि पूरा हमारा जो स्ट्रक्चर है, पूरा हमारा जो फ्रेमवर्क है यानी कि संगठन है, ठीक है, पूरा जो प्रणाली है हमारी ग्लोबल politics की, वो कैसे जेंडर बायस है, कि जेंडर बायस यानी कि मेन की तरफ पूरा उसका झुकाव है, राइट। और इसमें हमने इसके बाद ये आइडिया कब आया, कब ये एनालिसिस हमने कर, करनी शुरू की, बताओ एनालिसिस हमने कब शुरू की, जब हमारा अप्रोचेस बहुत ज्यादा ऐसे आपका सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म, सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म क्या बोलती है अप्रोच कि यार हमारी जितनी भी नॉलेज है ना वो समाज में कंस्ट्रक्ट होती है, तो ये नए नॉलेज हमें पता चले ना कि यार ये तो जेंडर बायस है, हमारा तो रिप्रेजेंटेशन ही नहीं हो रहा। प्लस हमारा क्या है पोस्ट मॉडर्निज्म, ठीक है, पोस्ट मॉडर्निज्म, ठीक है, ये दोनों हम ऑलरेडी कर चुके हैं वीडियोस में, ठीक है, पोस्ट मॉडर्निज्म, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म, जब ये अप्रोचेज आई ना, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म हम करेंगे, ठीक है, कल करेंगे, क्योंकि पहले मेरे को था कि पहले ये पढ़ाऊं फिर ये कराऊँगी, ठीक है। तो हमने बोला कि यार ये तो भाई गड़बड़ है, यहाँ पे हमने जब नई थ्योरीज देखी हमने बोला कि जो ट्रेडिशनल हमारा इंटरनेशनल रिलेशन है जेंडर बायस है हमारा, हमें तो कोई राइट्स इसमें मिल ही नहीं रहे हैं, हमेशा हमारे खिलाफ क्या हो रहा है, हमारे खिलाफ पार्शियलिटी हो रही है, ठीक है। फर्स्ट अगर मैं कंट्रीब्यूशन इनका, इन्होंने फिर सोचा कि यार इसका सॉल्यूशन देना होगा। अब इसका सॉल्यूशन क्या है मुझे बताइए, इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए। तो इन्होंने सोचा कि यार सॉल्यूशन तो ना सबसे पहला होना चाहिए, first solution should be make women visible, कि हमें ना वुमेन को विजिबल बनाना है, कि इंटरनेशनल रिलेशन में, इंटरनेशनल स्फेयर में हर जगह ऐसा होना चाहिए कि वुमेन रिप्रेजेंट कर रही हो, बिकॉज अगर वुमेन रिप्रेजेंट नहीं करेगी, अब समझ लो वुमेन के कोई रिप्रेजेंटेटिव यानी कि प्रतिनिधित्व नहीं होगा, तो एक बात बताओ हमारी जो वुमेन की खुद की प्रॉब्लम है उनको वुमेन के ही पर्सपेक्टिव से सॉल्व करोगे तो बेटर रिजल्ट मिलेगा ना, तो ये प्रॉब्लम इनके पर्सपेक्टिव से सॉल्व नहीं हो पाएगी, राइट। इसलिए इन्होंने बोला कि सबसे पहला काम है कि वुमेन को विजिबल बनाना है, ठीक है। विजिबल अब कैसे बनाएँगे अभी बताती हूँ, राइट। जैसे कि एक मैं बताती हूँ यूनाइटेड नेशन का ऐसे यूनाइट कैंपेन भी है, ठीक है, आपका एक यूनाइट कैंपेन भी है, है ठीक है। जैसे कि आ, इसमें क्या बोलते हैं कि एंड करो वॉयलेंस अगेंस्ट वुमेन, ठीक है, एंड करो वॉयलेंस अगेंस्ट वुमेन, कि वुमेन के अगेंस्ट वॉयलेंस एंड करो। आ, उसके अलावा वुमेन को equal right दो, ठीक है, equal right दो। ऐसे ऐसे काफी सारे आपके आ, हमने देखा international treaty, international convention, human rights में, ह्यूमन राइट्स में भी वुमेन के इक्वल राइट्स हैं, ठीक है, ह्यूमन राइट्स में बोल दिया कि इक्वल राइट्स हैं, राइट, इक्वल इक्वालिटी की तरफ फोकस किया। ऐसे अगर मैं यूनेस्को की बात करूँ, ठीक है, यूनेस्को हो गया, इन सब चीजों ने, इन सारे ऑर्गेनाइजेशंस ने और अपने अपनी ट्रीटी, कन्वेंशन, इन सब का बहुत बड़ा रोल है। अगर मैं वुमेन को इक्वल की बात करूँ, ये तो जस्ट एक एग्जाम्पल था, ठीक है, इक्वालिटी की बात करूँ, राइट। इसके बाद एक सिंथिया एनलॉय है, सिंथिया एनलॉय, ठीक है, इन्होंने 1989 में एक क्वेश्चन पूछा जो हम सबको पूछना चाहिए, और वो क्वेश्चन बहुत अमेजिंग था। वो क्वेश्चन था कि वेयर आर द वुमेन, कि कहाँ है वुमेन, वुमेन तो हमें रिप्रेजेंटेशन में दिखती नहीं है, वेयर आर द वुमेन, कहाँ है, क्यों नहीं दिखती, राइट, right, क्यों नहीं दिखती। उसके बाद आपको पता है नए नए लॉज आए, जैसे कि आपको पता है अगर मैं इंटरनेशनल रिलेशन की बात करूँ, इंटरनेशनल रिलेशन में इंटरनेशनल लॉ की बात करूँ, लॉज की बात करूँ, ट्रीटी की बात करूँ, कन्वेंशन की बात करूँ, कस्टम की बात करूँ, ठीक है, ये सब, ये सारे चीजें चेंज हुए इन फेवर ऑफ वुमेन, ठीक है, इन फेवर ऑफ वुमेन हमने एक लहर सी आई कि यार हाँ वुमेन को भी इक्वल राइट्स चाहिए हर एक लेवल पे, ठीक है, हर एक लेवल पे। एंड देन हमने सोचा कि यार ठीक है, अगर धीरे धीरे आपका चेंज आ रहा है ना, अगर लीगली चेंज आ रहा है तो वो क्या होता है, वो लंबा रहता है, राइट। उसके बाद क्या था कि यार हमने सोचा कि यार किस तरीके से, ठीक है, विक्टिम्स, अब अब अगर मैं आपको बात बताऊँ, वुमेन को ना पहले क्यों इतने इक्वल राइट्स नहीं मिलते थे, world war one, world war two में क्या हुआ था, वुमेन को as a victim, victim of war की तरह देखा जाता था, ठीक है, मास rape आपका हो गया, ठीक है, और भी आ, क्या बोलते हैं, वुमेन को एज अ प्राइड मतलब दिक्कत देना, ठीक है, स्लेव ले लेना, ठीक है, ये बहुत सारे अगर आपको मतलब इवेंट्स देखने को मिलेंगे जहाँ वुमेन को अच्छे से ट्रीट नहीं किया जाता है। तो उन्होंने बोला कि वेयर आर द वुमेन, इसको लेके नए लॉज बनाओ, ट्रीटीज बनाओ, कन्वेंशन बनाओ, ठीक है। पहला तो यह है कि लीगल सॉल्यूशन मिलना चाहिए, ठीक है, लीगल सॉल्यूशन चाहिए। दूसरा क्या है, दूसरा क्या है, हमें डिसीजन मेकिंग, जो डिसीजन मेकिंग है उसमें वुमेन का ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर उनका पार्टिसिपेशन ज्यादा होगा तो वो अपने ओपिनियन दे पाएँगे और ओपिनियन के हिसाब से अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएँगी, राइट। तीसरा हमने बोला कि हम अ, उनके पास ना इंडिपेंडेंस होनी चाहिए। इंडिपेंडेंस मतलब अगर वो इंडिपेंडेंस होगी तभी तो वो अपने हिसाब से डिसीजन मेकिंग या बाकी सारी पावर्स आएँगी, बिना इंडिपेंडेंस के तो नहीं आएगी ना। तो ये कुछ हमने देखा कि यार किस तरीके से इंटरनेशनल रिलेशन में वुमेन दिखती नहीं थी। क्यों? क्योंकि हमने देखा था वॉर के समय किस तरीके से एक्सप्लॉइटेशन होता था, राइट, किस तरीके से अगर मैं एम्प्लॉय, अगर मैं कैपिटलिज्म को एक तरीके से बोल सकती हूँ, ठीक है, कैपिटलिज्म को, कैपिटलिज्म बहुत बड़ा रीजन था, ठीक है, कैपिटलिज्म बहुत बड़ा रीजन था जिसकी वजह से आपका ये जो वुमेन डिस्क्रिमिनेशन है, वुमेन के खिलाफ भेदभाव है, ये बड़ा था। क्यों? क्योंकि अब एक बार बताओ, ये कैपिटलिस्ट इंसान है, ठीक है, उसको प्रॉफिट वगैरह करना है तो ज्यादा टाइम आपको फैक्ट्री वगैरह इन सब में बिताना पड़ेगा, बिजनेस में। तब देखा जाता था कि घर का काम या डोमेस्टिक वर्क ये सारे काम कौन करेगा, वुमेन। और वुमेन क्योंकि एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी में उनके पास अच्छे खासे पैसे होते थे, अगर उनके मेल काउंटर पार्ट है, मेल पार्टनर के पास, तो उनको बोला जाता था कि आपका इसी इतना ही रोल है, ठीक है, इतने तक ही रिजर्व रहो। फिर फीम- अ, आपका देखा था कि इंडस्ट्रियल रिलेशन में भी एम्प्लॉयमेंट राइट्स नहीं थे, एंड वॉर वगैरह में उनको ढंग से ट्रीट नहीं किया जाता था। तो इस वजह से क्या था, वुमेन की पोजीशन इतनी सही नहीं थी। एंड हमने देखा कि यार इसको ना एक कल्चरल और सोशल नॉर्म दे दिया था, ठीक है, और हर एक वेव में हमने देखा कि किस तरीके से इनको चेंज करने की कोशिश की। नाइनटीन एटीज तक कुछ नहीं आया, नॉलेज बेस्ड जैसी जब social constructivism, post modernism, post structuralism, Marxism वाली अप्रोचेस आई ना, तब समझ में आया कि यार ठीक है, हमें क्या करना है, वुमेन को विजिबल बनाना है, उनके खिलाफ जैसे, अ, जो भी वॉयलेंस होता है उसको कम करो, ठीक है, ट्रीटीज की तरह ये सब की तरह आपको क्या दो, प्रोटेक्शन दो, लॉ लीगल प्रोटेक्शन दो, सो दैट कि उनका ये जो राइट्स है वो एनफोर्स होके सके, डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए, इंटरडिपेंडेंस होनी चाहिए, राइट। ये कुछ हमने चीजें देखी जिसके थ्रू हमें पता चला कि इंटरनेशनल रिलेशन इस तरीके से वुमेन इम्पैक्ट करती है, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, अब कल मिलती हूँ तुमसे।